हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका छोटी si Rasoi में। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं पितरों के लिए प्रसाद यानी कि श्राद्ध की थाली। श्राद्ध के वक्त हमें बहुत कुछ बनाना होता है और कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता है उतना, तो आज हम आपके साथ यही शेयर करने वाले हैं कि क्या बनाएं और कैसे बनाएं। पितृ प्रसाद में खीर और पूरी ज़रूर बनता है। सबसे पहले हम खीर बनने के लिए रखेंगे और बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। खीर बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चावल लिए हैं, जिन्हें मैं अच्छे से धुलकर कुकर में एक सीटी लगाऊंगी तीन कटोरी पानी के साथ। दूसरे कुकर में साथ ही आलू रख देंगे उबालने के लिए सब्जी के लिए। एक सब्जी हम बनाएंगे पम्पकिन यानी कि कद्दू की। कद्दू हमारा सॉफ्ट है, ये देखने के लिए हम थोड़ा सा नाखून से काट कर देखेंगे। अगर हमारा छिलका बहुत आसानी से निकल जाता है तो हम इसे छिलके के साथ ही बनाएंगे और अगर नहीं निकलता है तो हम इसे छील कर बनाएंगे। इसके बीज के निकाल लेने हैं और बारीक बारीक काट लेना है। सब्जी कटकर हो गई है हमारी तैयार। अभी मैं लगाऊंगी तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है और सरसों के तेल में थोड़ा कच्चेपन की स्मेल आती है, उसके लिए मैं यहाँ डालूंगी चुटकी भर नमक और फिर डालूंगी जीरा, दो लाल मिर्च और मेथी दाना। मेथी दाने के बाद तेज पत्ता और थोड़ा सा हींग। हींग के बाद मैं ऐड करूँगी टमाटर। मैंने एक के जी पम्पकिन के लिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। उसके बाद ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। टमाटर हमारे अच्छे से पक गए हैं, इन्होंने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपना पम्पकिन और नमक डालूँगी स्वादानुसार। माना जाता है कि श्राद्ध में पम्पकिन बनाना अच्छा होता है, इसलिए कोशिश करें कि पम्पकिन ज़रूर बनाएं और ये बनाने में भी बहुत मुश्किल नहीं होता। अब हम ऐड करेंगे इसमें पानी। मैंने यहाँ पर एक कटोरी पानी लिया है। अब हम इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे और फ्लेम रखेंगे लो। तब तक हम तैयार करेंगे दूसरी सब्ज़ी। मैंने इसमें एक चम्मच लिया है घी, आप चाहें तो रिफाइंड या सरसों का तेल भी ले सकते हैं। आधा चम्मच लिया है जीरा और थोड़ा सा लिया है हींग। इनको अच्छे से भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। यहाँ पर मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है और इसमें दो डालेंगे हम हरी मिर्च काट के। उसके बाद ऐड करूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर और नमक स्वादानुसार। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम पकने के लिए थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी। पानी मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है। और जब हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएं और पानी भी पूरी तरह से सूख जाएगा, मसाला तेल छोड़ने लगेगा, तब हम इसमें ऐड करेंगे आलू जो हमने पहले ही बॉईल करके रख लिए थे। आलू को अच्छे से मिक्स करके और भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा नींबू का रस।
हमारी आलू की सूखी सब्ज़ी तैयार हो गई है। अभी हम आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाएंगे। उसके लिए दूसरे पैन में मैं लूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। सेम प्रोसीजर, थोड़ी सी डालेंगे उसमें नमक और अच्छे से पकाएंगे। फिर ऐड करूँगी दो लाल मिर्च और आधा चम्मच धनिया। साबुत धनिया से आलू की सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास टमाटर भी नहीं है तब भी आप ये साबुत धनिए से तड़का लगाकर एक बार ट्राई ज़रूर करें। उसके बाद मैंने ऐड कर दिया है जो हमने आलू की सूखी सब्ज़ी बनाई थी उसी को, और उसमें हम पानी डालकर पकाएंगे। क्योंकि हमने इसमें पानी डाला है इसलिए इसमें थोड़ा नमक और मिर्च थोड़ी हल्की हो जाएगी, इसलिए हम इसमें वो भी ऐड करेंगे। तब तक हमारी कांसी फल की सब्ज़ी ऑलमोस्ट पककर तैयार हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गुड़। मैंने यहाँ पर 50 ग्राम गुड़ लिया है और इसको ढककर और थोड़ी देर पकने देंगे। आलू की सब्ज़ी में दो उबाल आ गए हैं, इसमें तीन से चार मिनट लगे हैं। गरम मसाला ऐड करके हम गैस को बंद कर देंगे। आलू की दोनों सब्जियां हमारी बनकर तैयार हैं। हैं हम अपनी खीर पर। हमने चावल पहले ही उबाल लिए थे, अब इनको थोड़ा सा मैश कर लेंगे क्योंकि खीर में दूध अलग और चावल अलग वो अच्छा नहीं लगता है। अब एक सॉसपैन में हम डालेंगे वन टीस्पून घी और अपने ड्राई फ्रूट्स। हमें ध्यान रखना है कि अगर हम किशमिश डाल रहे हैं तो वो हमें सबसे बाद में डालनी है क्योंकि वो बहुत जल्दी पक जाते हैं। अब ऐड करेंगे इसमें वन लीटर दूध। आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर और गर्म होने के बाद दूध को हम इसमें ऐड करेंगे अपने चावल। अच्छे से मिक्स करके हम इसे सिम आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम अपनी पूड़ियों के लिए आटा तैयार करेंगे। आटे में मैंने थोड़ा सा डाला है नमक, थोड़ा सा हींग और थोड़ा सा अजवाइन, जिससे ये डाइजेस्ट होने में प्रॉब्लम नहीं होगी। और एक चम्मच डालूंगी मैं घी, इससे पूड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। आटा हमारा जितना अच्छे से गूंदा होगा उतना ही हमारी पूड़ियाँ सॉफ्ट बनेंगी, फूली फूली। आटे को हम ढक के रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए। तब तक देख लेते हैं हम अपनी खीर को। खीर हमारी पक गई है, काफ़ी अच्छा टेक्सचर आ गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ़ कटोरी, जिस कटोरी से मैंने चावल लिए थे, ऐड की है। अभी देख लेते हैं हम अपनी कांसी फल की सब्ज़ी को, जिसको हमने सिम आंच पर छोड़ दिया था पकने के लिए। ये हमारी पककर तैयार है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। अगर हम कांसी फल की सब्ज़ी में गुड़ और खट्टा पहले ही डाल देते हैं तो उसे पकने में प्रॉब्लम होती है। अभी हमारा आटा भी तैयार हो गया है। अभी हम इसकी बनाएंगे पूड़ियाँ। पहले बना लेंगे सारी लोइयाँ और फिर बेल कर रख लेंगे। फिर करेंगे हम इन्हें फ्राई। पूड़ियों को तलने के लिए हम तेल को अच्छे से करेंगे गरम। ठंडे तेल में पूड़ियाँ फूलती नहीं हैं। पूड़ी डालने के बाद हमें उसे थोड़ा सा दबा लेना है और अच्छे से पीछे से भी पकाने के लिए उधर से भी हमें दबाकर पूड़ियों को बनाना है, उससे हमारी पूड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। पूड़ियाँ हमारी डिपेंड करती हैं हमारा तेल हमारा कितना गर्म है और हमारा आटा कितना अच्छे से गूंदा हुआ है। सबसे आखिर में मैं बनाऊंगी यहाँ पर सलाद। सलाद में यहाँ पर खीरा और टमाटर का बनाऊंगी। टमाटर के बीजों को हम पहले से ही निकाल लेंगे और उसके बाद बारीक बारीक काटेंगे। सलाद हमारा बनकर तैयार हो गया है। मैं इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करूँगी। तैयार हो गई हमारी श्राद्ध की थाली। इसे बनाने में मुझे सिर्फ 45 मिनट लगे हैं और हमने तीन सब्जियां तैयार की हैं, खीर तैयार की है और पूड़ी भी तैयार की है।
श्राद्ध पक्ष के शुभ अवसर पर आप सभी को आपके पितरों का आशीर्वाद प्राप्त हो, यही कामना करती हूँ। और कहते हैं कि श्राद्ध पक्ष में दान जरूर करना चाहिए, इसलिए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब दान करके ज़रूर जाना। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स ज़रूर करना और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए thank you.